Okay, everyone over here, happy morning guys, कैसे हो आप सभी लोग? बच्चा पार्टी बताइए, how are you doing? I hope that you doing super duper amazing guys. आज ये सेशन है बहुत ही बहुत ही ज़्यादा अवेटेड सेशन था बच्चों के लिए। इतने सारे सवाल, इतने सारे सवाल, सर हम नोट्स बनाए क्या, सर हम आपके साथ नोट्स बनाए क्या, सर आप नोट्स बनवा कर दोगे क्या, सर नोट्स कैसे बनाते हैं, what should be written in that, कैसे नोट्स को बनाना है, क्या करने का है, क्या नहीं करने का, कितने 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 सारे सवाल। बट कोई बात नहीं बच्चा पार्टी, मैं आप लोगों के सामने आ चुका हूँ, माई सेल्फ Akhilesh Daga, और मैं बताने वाला हूँ आज आप लोगों को नोट्स कैसे बनाते हैं, नोट्स बनाने के फायदे क्या होते हैं, क्या उसको बनाना चाहिए, रेगुलरली बनाना चाहिए, कभी तो भी बनाना चाहिए, what should be done, I will tell you in this session guys. Uh, wish you many many happy morning guys. I hope that you're doing absolutely amazing. I hope that तुम्हारी जर्नी जो है बहुत ही अच्छी चल रही है। ये जो CA foundation की हमारी जो बाहुबली टीम है, ये इंडिया की बेस्ट टीम आप लोग कह सकते हो for CA foundation guys, and absolutely I hope that you're enjoying, right? Daga in, Daga in, Daga in, come on everyone, बताइए यार एंजॉय कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? चैट बॉक्स में थोड़ा सा शोर होना चाहिए, चैट बॉक्स में थोड़ा मजा आना चाहिए, एनर्जी थोड़ी हाई चाहिए, तभी हम लोग ऐसे टाइप के सेशंस ले सकते हैं। Come on everyone, happy morning. Yes, आज मेरा बर्थडे है Mahak, wish you many many happy returns of the day Mahak ji. I hope that आपका ये दिन बहुत ही अच्छा रहे और आपका ये साल बहुत ही बेहतर रहे, ठीक है? Yes, happy morning, happy morning, happy morning guys. Yes, that's really amazing, that's really amazing. So सारे के सारे टीचर एकदम ऑसम है गाइस, सारे टीचर्स ना बड़े ऑसम है बच्चा पार्टी, क्या बताएं हम तुमको, इतने अमेजिंग टीचर्स है तुम्हारे, सारे के सारे टीचर्स बहुत अमेजिंग है, ठीक है। सर ट्वेल्थ में इकोनॉमिक्स पढ़ता क्या? ट्वेल्थ में इकोनॉमिक्स, ट्वेल्थ में इकोनॉमिक्स पढ़ाते हो? नहीं बेटा, ट्वेल्थ का नहीं पढ़ाते हैं, फाउंडेशन का पढ़ाते हैं। यस, ओके। सो यहाँ पर, यहाँ पर एक ही मिनट बच्चा पार्टी, एक ही मिनट। यहाँ पर कोई शायद स्पैमिंग करने की कोशिश कर रहा है, हम उस स्पैमर को क्या कर देंगे, हाइड कर देंगे, ठीक है। कोई तो शायद स्पैमिंग करने की कोशिश कर रहा था, उसको हम लोगों ने निकाल दिया यहाँ पर। शायद, शायद कोई स्पैमिंग कर रहा था हमारी क्लास में, हमने उसे यहाँ से निकाल दिया, राइट। चलिए, so let's get started guys, let's get started everyone over here. हम लोग शुरुआत करते हैं, कैसे नोट्स बनाते हैं हम लोग समझने वाले हैं। तो यार ये, ये, ये बहुत ही अच्छा कुछ इमेज मिला मुझे और मैं ये लेकर आ गया, ठीक है। यस, नहीं बेटा, मेरे क्लास में ना, मेरे क्लास में ना कोई स्पैमिंग वैमिंग नहीं चलता है। मैं बहुत कूल टीचर हूँ, मैं कोई गुस्सा वुस्सा नहीं करता हूँ, मैं अच्छे से पढ़ाता हूँ, बातें करते हैं, मुलाकातें करते रहेंगे, बात करते रहेंगे। लेकिन if you can not respect a teacher then what is the use of staying in this class, right? If you can not respect the teacher you can not stay in my class. ठीक है, चलिए राजा भाटी, आपको बता देते हैं हमारी बैच शुरू हो रही है बेटा। कब से, कब से, कब से? देखो यार, आप लोग को unacademy के वेबसाइट पर जाना होगा, आप लोग को एक बैच दिख जाएंगी, एकाग्रता 1.0 26 ऑफ मई से स्टार्ट कर रहे हैं। और अगर तुम लोग यहाँ पर हो इस बैच में तो एनरोल कर लीजिएगा। अगर तुम लोगों ने नहीं लिया है अभी तक Subscription तो तुम लोग ले सकते हो। CA पर आपको करना है क्लिक, फाउंडेशन पर आपको करना है click. As soon as you click over here guys, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये सर्च बटन है, Akhilesh Daga को वहां पर क्या करने का, Akhilesh Daga को वहां पर आप लोग को सर्च करने का है। फॉलो करना मत भूलिएगा मुझे, क्योंकि मैं वहां पर कम्युनिटी पोस्ट पर भी बहुत सारी चीज़ें डालते रहता हूं, आप लोग वो भी एक्सेस कर सकते हो, right. And you will come to know that notification आएगा कि तुम्हारी क्लासेस कब होती है, कैसे होती है, आगे चलकर तुम्हारी Special Classes भी रहेगी। So yes guys, you can follow me. यहाँ पर देखना गेट Subscription पर जब आप लोग यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपके सामने तीन ऑप्शंस आएंगे, light Subscription, plus Subscription, iconic Subscription. Light Subscription में आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर टेस्ट पेपर्स का एक्सेस मिलता है, सेक्शनल टेस्ट होते हैं हर महीने। यहाँ पर प्लस एंड आइकॉनिक में आपको इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स पढ़ाते हैं, interactive live classes, structure course and PDF and live test and quizzes यहाँ पर होती है। ये सारे फीचर्स आपको आइकॉनिक में मिलते हैं, लेकिन आइकॉनिक की थोड़ी सी प्राइस ज्यादा होती है क्योंकि आइकॉनिक में सारे प्लस के बेनिफिट्स उसके साथ साथ live mentorship, printed study material and doubt solving होता है। फटाफट से प्राइसिंग डिटेल्स देख लेते हैं। बहुत ही बहुत ही बहुत ही रीजनेबल प्राइसिंग है बेटा, आपको कोई भी टेंशन नहीं लेना है। So yes, the pricing is very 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 reasonable, so you can just check it out over here. यहाँ पर आपको लगाना है कोड। ये क्या हो गया भाई, एक सेकेंड, हाँ ये आईटी में चले गया था यार, आईटी में चले गया, कोडिंग वोडिंग दिख रहा था सब कुछ। यस, आपको यहाँ पर टाइप करना होगा डागा टेन, डागा ten, D A G A one zero, इस कोड को यहाँ पर अप्लाई करो, आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। 10% डिस्काउंट आपको मिल रहा है, 20% रहेगा तो 20 दिखेगा, 30 रहेगा तो 30 दिखेगा। यहाँ पर आपको दिख जाएगा प्राइसेस डायनामिक होते हैं, आप लोग यहाँ पर प्राइसिंग चेक कर सकते हो and you can just get started with your plus classes. You can go for the iconic Subscription as well. जी हाँ, आइकॉनिक में आपको जैसे कि कुछ चीज़ें मिलती है एक्स्ट्रा, आप लोग आइकॉनिक के साथ भी जा सकते हो, आप लोग आइकॉनिक में कॉम्बो के साथ भी जा सकते हो। जी हाँ, नॉर्मल में कॉम्बो ले सकते हो। जी हाँ, so you can select the Subscription of your choice and you can just get started with your plus classes, right. So यहाँ पर देखना, ये था कॉम्बो तुम्हारा 12 मंथ्स का, ये था तुम्हारा कॉम्बो, ये 12 मंथ्स का है, वो था 24 मंथ्स का। सो 12 मंथ्स का combo 41,400। You can go for the light. Light में बेटा सिर्फ और सिर्फ टेस्ट होगी, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। चलिए शुरू करें। Everyone let the magic begin. Attendance लगा दीजिए यार, 100 कर दो, 150 कर दो, ठीक है, 150 कर दो फटाफट से। Come on everyone, 150 likes. So yes guys, let's get started now to the point. Let's get started, let's get started, ठीक है।
सर ट्वेल्थ के साथ फाउंडेशन हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है और बिल्कुल करना चाहिए, बिल्कुल हो सकता है और बिल्कुल करना चाहिए। सो गाइज यहाँ पर देखिए यार, सबसे पहली चीज़ यार तुम लोगों को क्या करनी है, ये वाला जो है ना, ये वाला जो इमेज है, सबसे पहली एक चीज़ समझ लो यार, ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन तुम लोगों को तुम्हारी बुक्स को सेपरेट करना होगा। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं मैं आपको बताता हूं। निशु भैया का लेक्चर आया, बुक ले ली, निशु भैया का धार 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 धार, निशु भैया जो लिख कर दिया उसमें लिख लिया। फिर आया आईजी सर का लेक्चर, आईजी सर के लेक्चर में धार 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 धार, उसी को आगे पेज टर्न किया, उसी में लॉ। फिर तुम्हारे आए डागा सर, डागा सर आए वहां पर धार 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 धार, वो भी लिख दिया। फिर आए अंशुल सर, वो भी उसी बुक में लिख दिया। फिर आए स्वाति मैम, वो भी इसी बुक में लिख दिया। उसके बाद दूसरे दिन फिर वहां पर वो बच्चा लिखता है डे टू, फिर से मैथमेटिक्स लिखा, लॉ लिखा, इको लिखा, अकाउंट्स लिखा। अरे भाई क्या कर रहे हो तुम लोग? कॉमन बुक होती है, common book for all the subjects. अरे तुमको समझेगा कैसे कि कौन सा सब्जेक्ट पे कौन से दिन पर कौन सा चैप्टर हुआ था, क्या समझेगा? ढूंढते ही रह जाओ कि अकाउंट्स है, लॉ है, ये है, वो है। अरे भाई ऑर्गेनाइजेशन इज सो इंपॉर्टेंट, ऐसा कौन करता है यार? अरे करते बच्चे, आपको झूठ लगेगा लेकिन बच्चे करते ऐसे। हर सीरियसली बता रहा हूं मैं, बच्चा पार्टी तुम लोग चैट बॉक्स में बता दो अगर तुम में से ऐसा कोई करता है तो सच्ची सच्ची बताओ, जिसने अभी तक, जिसने अभी तक बुक चेंज नहीं की है, जो अभी तक एक ही बुक पे लिख रहा है, जो अभी तक सोच रहा है कि हाँ मैं करूंगा लेकिन वो ऐसा कर रहा है, सच्ची सच्ची बताओ यार, सच्ची सच्ची बताओ कौन कर रहा है। मैं चैट बॉक्स में देख रहा हूं, मैं कुछ भी चिल्लाऊंगा नहीं तुम पर, मैं सिर्फ ऐसे सच्चाई बता रहा हूं जो रियल लाइफ में होती है। यस सर, देखो आदित्य कुमार कह रहा है yes sir, no sir, no sir, sir बाद में अलग बुक बनाऊंगा, देखो बाद में अलग बुक बनाऊंगा। नो सर, कॉलेज में करती हूँ सर, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, बहुत बहुत ही आगे जाओगे। यस सर कर लेंगे सर, अलग अलग रजिस्टर है सर। यस बताइए भाई। सर मैं स्कूल में करते थे, देखो देखो स्कूल में करते थे, देखो किसी किसी की आदत स्कूल से भी अभी तक नहीं चली गई, ठीक है। सर मैं फर्स्ट डे से ही सेपरेट कर रहा हूँ, वेरी गुड, सेपरेट ही करने चाहिए, सेपरेट ही करने चाहिए, ठीक है। कॉलेज में कर रहे हैं बच्चे, मतलब बच्चे सच बोल रहे हैं, ठीक है, कॉलेज में बच्चे अभी भी कर रहे हैं। तो बेटा यार ये चीज़ अगर तुम इस क्लास में करते रहोगे, ये चीज़ अगर तुम हमारे साथ कर रहे होगे और फाउंडेशन में करते रहोगे तो ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। हर टीचर की सेपरेट बुक बना लो, हर टीचर की सेपरेट बुक बनाओ भाई, अदरवाइज ये जो ऑर्गेनाइजेशन नहीं, ये जो है ना, ये इको का पढ़ने का है, मैथ्स का पढ़ने का है, अकाउंट्स का पढ़ने का है, लॉ का पढ़ने का है, अरे यार पता रहता है कौन सी बुक किसके लिए है, मस्त पढ़ाई करते रहेगी, माहौल बनना चाहिए यार, पढ़ाई करते करते माहौल होना चाहिए, मजा आना चाहिए पढ़ाई करते करते, ठीक है। यस, तो अगर तुम लोग पढ़ाई को इंटरेस्टिंग बनाओगे तो तुम लोगों को भी इंटरेस्टिंग लगेगा, अदरवाइज तुम लोग भी बोलेंगे छोड़ना यार, जाने देना यार, क्या है वही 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 चीजें कर रहे हैं जिंदगी में। तो बेटा सबसे पहले वो चीज, दूसरी चीज बच्चा पार्टी हम आपसे कहना चाहते हैं, why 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 notes? Notes काय को बनाने हैं, नोट्स काय को बनाने हैं बताइए बच्चा पार्टी। कितने सारे लोगों को लगता है कि नोट्स बनाने चाहिए और कितने सारे लोगों को लगता है कि नहीं भाई नहीं भी बना तो दैट्स, दैट्स फाइन। मतलब why to make the notes, why to make the notes बताइए बच्चा पार्टी। मैं आपको कहना चाहता हूं अगर आप लोग नोट्स नहीं बना रहे हो तो आप लोग एग्जाम डे के लिए एक बहुत बड़ी, आप लोग एग्जाम डे के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी कर रहे हो। आप लोग एग्जाम डे के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी कर रहे हो। क्यों? बिकॉज एग्जाम डे में it is not possible for any of the student to revise the whole subject in just one day. तो तुम लोगों को यहाँ पर नोट्स बनानी चाहिए, जी हाँ बनानी चाहिए, क्योंकि जो तुम्हारे नोट्स रहेंगे, देखो यार एक होते हैं डिटेल्ड नोट्स, तो ये डिटेल्ड बुक को पढ़ने के लिए तुमको कितना टाइम लगेगा, और एक होती है समरी। तो बेटा अपने को समरी बनाना है पढ़ाई करते करते, ठीक है। मुझे बताना बेटा, अगर आप लोग यहाँ पर हमेशा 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 डिटेल्ड बुक से ही पढ़ोगे तो मैंने फर्स्ट रीडिंग डिटेल बुक से होनी चाहिए, ऑफकोर्स होनी चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ मेरी एक नोट्स होनी चाहिए। उस नोट्स के साथ मेरे और एक नोट्स बनते हैं जो होते हैं मेरे शॉर्ट नोट्स, समरी नोट्स, ठीक है। सो हम आपको बताना चाहते हैं बेटा कि नोट्स भी कई टाइप के होते हैं, वो सारे टाइप्स के नोट्स भी मैं आपको बताने वाला हूँ। ग्रेजुअली हम लोग अलग अलग नोट्स की तरफ जाएंगे, कौन से टाइम पर जाएंगे वो भी मैं आपको इसी लेक्चर में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तुम लोगों को क्या करना है, तुम लोगों को एक चीज़ समझनी है कि बेटा तुम लोगों को यहाँ पर नोट्स बनाने हैं, उससे तुम लोगों की शायद हैंडराइटिंग ठीक हो सकती है, उससे तुम लोगों का कंसंट्रेशन ठीक हो सकता है, उससे तुम लोग का फोकस ठीक हो सकता है, और वो नोट्स तुम्हें काम आएगी रिविजन करने के लिए। सो डेफिनेटली एक चीज़ तो अच्छे से समझ जाओ कि नोट्स बनाना ज़रूरी है, नोट्स बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम लोग नोट्स बनाते हैं तो हमारा जो है ना कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी थोड़ा सा बेहतर होता है। और, और स्टैटिस्टिक्स कहता है कि जब हम लोग पढ़ते हैं तो हमारा रिटेंशन कम होता है, जब हम लोग लिखते हैं तो हमारा रिटेंशन ज़्यादा समय तक होता है, ऐसे स्टैटिस्टिक्स बोलता है। And, and this has been proved, this has been proved. एक, एक महीना अपने आप के साथ ये वाली प्रैक्टिस करो, you will enjoy your studies, आपको नींद नहीं आएगी और आपका परफॉर्मेंस बेहतर होते जाएगा। तो नोट्स बनाना है, बिल्कुल बनाना है, बिल्कुल बनाना है। सर एक और सवाल हम आपसे पूछना चाहते हैं सर, रनिंग नोट्स कैसे बनाते हैं? सो, बच्चे कहते हैं कि सर आप नोट्स बनवा कर दोगे क्या? बहुत सारे लोगों का सवाल था, आप नोट्स के लिए समय दोगे, आप बनवा कर दोगे? माय आंसर इज, जहां पर जरूरी है वहां पर मैं आपको खुद बनवाऊंगा, खुद कुछ पॉइंट्स लिखवाऊंगा।
अदरवाइज जब मैं एक्सप्लेनेशंस देता हूँ और उस एक्सप्लेनेशंस के साथ साथ आप लोगों को नोट्स बनाने हैं, मेरे सामने सपोज यहाँ पर कुछ डायग्राम रहेगा, उस डायग्राम को मैं एक्सप्लेन करते रहूँगा, उस डायग्राम को मैं एक्सप्लेन करता रहूँगा, काफ़ी टाइम तक अच्छे से समझाऊंगा। तो एक्सप्लेनेशन के बाद तुम लोगों को तुरंत वहाँ पर रनिंग नोट्स बनाने हैं। रनिंग नोट्स मतलब जब मैं एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ उसी के साथ साथ बना लो, उसके बाद बना लो, उसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो यार उसको कहते हैं हम लोग रनिंग नोट्स। मैं तुम लोगों को एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि यार हाउस होल्ड मैनेजमेंट में क्या हुआ था, वो जो था ना हमारा मोटा भाई, मोटा भाई का छोटा भाई, ए, छोटा बेटा, छोटी बेटी, फिर उसके मॉम डैड। तो आप लोगों को वहाँ पर एग्जाम्पल लिख देना है कि यहाँ पर इकोनोमिया के लिए हम लोगों को यहाँ पर इसका एग्जाम्पल याद रखना है। When you will remember that, you will remember the concept. तो रनिंग मतलब भागते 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 नोट्स बनाने। अरे नहीं भाई, भागते भागते नहीं बनाने, जब मतलब मैं पढ़ा रहा हूं उसी के साथ साथ तुम लोगों को नोट्स बनाने हैं। So whenever I am explaining the things over there, you have to write down the things, you have to write down the examples. उसको कहते हैं हम लोग रनिंग नोट्स। ठीक है, समझ में आ गया बच्चा पार्टी? बच्चा कह रहा है कि सब भागते भागते कैसे नोट्स बनाए? रनिंग नोट्स बनाने हैं, बनाने हैं, बनाने हैं, कोई भी हालत में बनाने हैं। एग्जाम्पल्स तुम्हारे बुक्स में रहने चाहिए, मतलब रहने चाहिए, राइट? समझा क्या? Everyone over here, running notes आज से कल से सारे बच्चे बनाएंगे। सर एक, एक और एग्जांपल दो। मैं आप लोगों को बता रहा था, क्या बता रहा था मैंने आप लोगों को पॉइंटर्स दिए थे, किसके? सपोज एग्जांपल 1776 में क्या हुआ था आपको बोल रहा था, फिर ये किसने लाया था डेफिनेशंस आपको बोल रहा था, फिर मैंने आपको बताया कि 1776 में इन्होंने मैक्रो इकोनॉमिक्स पर फोकस कर रहे थे, जी हाँ मैक्रो पर फोकस कर रहे थे। फिर मैंने कहा तो इन्होंने बोला था वेल्थ ऑफ नेशन के बारे में, जी हाँ वेल्थ ऑफ नेशन के बारे में। तो यार मैंने जो मेरे नोट्स बनाए थे ना, मैंने जो मेरे नोट्स बनाए थे वो ऑलरेडी इतने छोटे बनाए थे, ऑलरेडी पॉइंटर्स फॉर्म में बनाए थे। तो जो मैंने वहां पर उस पीडीएफ में लिखा था या फिर उस पीपीटी में लिखा था, क्या वो तुम लोगों को लिखना चाहिए था? लिखना चाहिए था। An inquiry into nature and causes of wealth of nation लिखना चाहिए था, लिखना चाहिए था। सो यार तुम्हारे पास भी तो तुम्हारे नोट्स बन गए, जब तुमको रिविजन करना है उस नोट्स को निकाला, वहां से पढ़ा, खत्म खत्म। सो यस इट इज इंपॉर्टेंट यार, इट इज इंपॉर्टेंट। मैं यहां पर लिख रहा था कि 1933 में क्या हुआ, 1933 में किसने क्या किया था, रैगनर फ्रिश ने 1933 में क्लासिफिकेशन किया था। क्लासिफिकेशन किसका किया था? क्लासिफिकेशन इकोनॉमिक्स का किया था। तो आप लोगों को ये सारी चीजें लिखनी पड़ेंगी बच्चा party, right? So you should write it down fast. तो एक चीज आज तुम लोग सीखे हो, क्या सीखे हो? मेरे को रनिंग नोट्स बनाने का है, बिल्कुल बनाने का है। रनिंग नोट्स दिमाग में एकदम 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 फिट कर दो। जब मैं कुछ कॉन्सेप्ट को लिख रहा हूं, जब मैंने कुछ बोला कि इसको लिख लो रे फटाफट, ठीक है, तो लिख लेने का, समझा? मेरा एक दोस्त था गुज्जू, मेरा एक गुज्जू दोस्त था बेटा यार, मतलब रनिंग नोट्स का कॉन्सेप्ट मुझे मेरे वो गुज्जू दोस्त से समझा। अपन क्या थे बेटा, अपन क्या करते थे, अपन एकदम ऐसे शांति से ध्यान देते थे, ठीक है, और ध्यान देते थे, बाद में नोट्स बनाते थे। लेकिन मैंने मेरे गुज्जू दोस्त से सीखी है, जब मैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में एक क्लास लगाया था और वहां पर ca foundation का भी, मतलब हमारे टाइम पे सीपीटी है, उसका भी क्लास लगाया था। वो क्या करता था पता है, अरे गुज्जू लोग, I just love Gujju people, I just love them, I don't know why but I just love them. उनसे कुछ ना कुछ सीखने मिलता है यार, हमेशा सीखने मिलता है। तो वो जब ये कर रहा था ना, आ, टीचर पढ़ा रहा था, वो लिखे जा रहा था, लिखे, मैंने बोला ये लिख क्या रहा है, टीचर तो कुछ लिख नहीं रहा है, टीचर कुछ भी लिख नहीं रहा है, ये लिखे ही जा रहा है। फिर उसको आधे घंटे बाद देखा टीचर कुछ तो लिख रहा है, वो भी लिख रहा है। टीचर फिर से कुछ नहीं लिख रहा है, टीचर कुछ तो बोल रहा है, वो भी लिख रहा है। मैंने बोला क्या है, क्या लिख रहा है तू, तेरी बुक बता जरा। अरे टीचर जो कुछ भी लिख रहा था ना, जो कुछ भी बोल रहा था, एग्जाम्पल, हर एक एग्जाम्पल उसके बुक में था जो कि तुम्हें कॉन्सेप्ट से रिलेट करवा सकता है। भाई साहब, भाई साहब, मतलब गुज्जू लोग ना, और वो उसको जब मैं एक महीने बाद पूछता था ना, अरे यार वो एग्जाम्पल याद नहीं आ रहा है, रुक बोले मेरे को याद है सब कुछ, मैंने सब कुछ लिखा है। I, I took his notes, literally I'm telling you, I took his notes and I was actually thinking that कि क्या क्या कर रहा है, कैसी पढ़ाई कर रहा है। मैंने अपने लाइफ में गुज्जू लोगों से बहुत कुछ सीखा है, ठीक है, मैंने अपने लाइफ से गुज्जू लोगों से बहुत सीखा है। अब खुशी के लिए गुज्जू मतलब कौन? गुजराती बेटा, गुजराती। अब इसका भी मतलब समझाओ तुमको, गुज्जू मतलब कौन? गुज्जू मतलब गुजराती पीपल, ठीक है, so Gujarati people, right, yes. क्या मतलब यार तुम लोग क्या कर रहे हो यार, गुज्जू नहीं पता तुम लोगों को? देखो बेटा ऐसे होता है कुछ डिटेल नोट्स। ये मैंने एक गूगल से फोटो निकाला है, ठीक है, गूगल से फोटो निकाला है, और यहाँ पर उन्होंने कैसे लिखा है देखो ना यार, ऐसा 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 लिखा है, यहाँ पर ब्लैक पेन से लिखा है, फिर ब्लू पेन से लिखा है, फिर यहाँ पर ऐसा ट्री डायग्राम बनाया है। ये, ये देखो यहाँ पर मैंने ये इमेज को क्यों लिया, मैंने इस इमेज से तुम लोग को बहुत सारी चीज़ें बतानी है। एक तो यहाँ पर है मल्टी कलर का इस्तेमाल, मल्टी कलर का इस्तेमाल हुआ है। फिर यहाँ पर है ट्री डायग्राम। ट्री डायग्राम मतलब क्या, ये जो है ना ऐसे, ये डायग्राम के फॉर्म में ऐसे एक्सप्लेन किया गया है, डायग्राम के फॉर्म में एक्सप्लेन किया गया है। तो ये क्या हो गया, डायग्राम के फॉर्म में एक्सप्लेन। तो पॉइंटर्स याद रखने में ज़्यादा आसानी होती है, पॉइंटर्स याद रखने में ज़्यादा आसानी होती है, ठीक है, यस। फिर यहाँ पर थोड़ा सा क्या किया है, थोड़ा सा यहाँ पर कलर किया है, सो that तुम लोगों को ऐसा कुछ किया है, तुम लोगों को याद रहेगा कि यार ये वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ये वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट था। तो I would suggest you four colours, फोर कलर्स, ठीक है। कोई भी कलर लो यार, तुम्हारे चॉइस का। तुमको पिंक पसंद है पिंक लो यार, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। लेकिन चार अलग अलग कलर में लिखो, ठीक है। अब प्रोबेबली यार definitely I would say that जो इजी कलर्स कौन से, ग्रीन है, रेड है, वाइट है, वाइट नहीं सॉरी <laughs> ब्लू है एंड ब्लैक है, ठीक है, वाइट नहीं। तो यार ये कलर्स ले लो, नोट्स कलरफुल रहेंगे, तुमको पढ़ने की इच्छा होगी। सर ये ये बहुत छोटा पॉइंट है सर, ये कुछ भी बोल रहे हैं, नहीं बेटा ये फर्क पड़ता है, फर्क पड़ता है। मैंने एक जो चीज़ करी थी वो मैं आपको बताता हूँ। मैंने मेरी फर्स्ट रीडिंग, देखो यार कलर हाईलाइटर्स तो यूज़ करता था, लेकिन मैंने एक चीज़ जो फॉलो करी थी ना वो था कि पहली रीडिंग जो होती है, पहला अगर मैंने अकाउंट से सपोज क्वेश्चन कर रहा हूँ तो जब भी मेरा अकाउंट्स का क्वेश्चन होगा ना उसको मैं टिक करूंगा कि ये क्वेश्चन मैंने कर लिया है। तो मैं पहला टिक करता था ब्लू टिक से, पहला मेरा होता था ब्लू टिक, मतलब मेरी फर्स्ट रीडिंग हो गई है, मेरी फर्स्ट रीडिंग हो गई। ये ये तुमको प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा आसानी होगी इसके लिए, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने एक बार टिक किया, मतलब मैंने एक बार पढ़ा है ब्लू टिक से। अब वही क्वेश्चन मेरा होता था दूसरा ब्लैक टिक से, तो ब्लैक टिक मतलब ये वाला क्वेश्चन मैंने दो बार सॉल्व किया है। पहला ब्लू टिक है, मैंने अपना ही एक बना लिया था, पहला ब्लू टिक है मतलब एक बार सॉल्व हुआ है, ब्लैक टिक आ गया, ब्लू टिक के वहीं पर ब्लैक टिक आ गया, मतलब दो बार सॉल्व किया है। अब अंदर से कॉन्फिडेंस ऊपर है। तीसरा क्या करता था मैं, यहां पर करता था रेड टिक। भाई साहब तीन बार ये क्वेश्चन कर लिया है। जब एग्जाम में मैं ये क्वेश्चन को देखूंगा और तब मुझे याद आएगा, अरे इस पे तो तीन टिक है, तीन बार किया है, आसान है, कॉन्फिडेंस अंदर से बूस्ट हो रहा है। इस क्वेश्चन को मैंने तीन बार सॉल्व किया है, अंदर से मैं बहुत ही सेटिस्फाइड हूँ, बहुत ही क्या हूँ कि यार कॉन्फिडेंट फील कर रहा हूँ कि मैंने इस क्वेश्चन को तीन बार बाकायदा सॉल्व किया है। और अगर एग्जाम में ऐसा ही सवाल आता है तो मुझे पता है कि यहाँ पर मैंने तीन टिक थे, मतलब मेरा ये तीन बार सॉल्व किया है, फोड़ देंगे भाई। So you have to understand that ये छोटी छोटी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती है। जी हाँ बेटा, बहुत ज़्यादा मैटर करती है छोटी छोटी चीज़ें। Getting everyone? Yes everyone, okay. So यार ये आज लेकर आ जाओगे तुम लोग, स्टेशनरी वेशनरी लेकर आ जाओगे, ज़्यादा खर्चा नहीं करवाने लगा रहा हूँ यार। दे यार दो दो रुपए के पेन लगे तो भी चलेगा, पाँच पाँच रुपए के पेन लाए तो भी चलेगा, लेकिन लाओ, चीज़ें मैटर करती है। तुम लोगों को अभी पता नहीं चलेगी, तुम जितना यहाँ पर तुम्हारी चीज़ों को छोटा करने की कोशिश करोगे, समराइज करने की कोशिश करोगे, उतनी ज़्यादा हेल्प तुम लोगों को तुम्हारे एग्जाम जब नज़दीक आएंगे तब होगी। ये चीज़ आज क्यों बता रहे हैं, क्योंकि आज तो हम लोगों ने पोर्शन को जस्ट स्टार्ट किया है, आज ये सारी चीज़ें हो सकती है। और क्योंकि हम लोग जब बहुत आगे चले जाएंगे तब हम लोग नोट्स बनाने के लिए टाइम नहीं रहेगा, वक्त नहीं रहेगा, कहाँ पर ये पेन के चीज़ों में, डेकोरेशन की चीज़ों में पड़े, ये चीज़ें अभी हो सकती हैं, इसलिए अभी हम बता रहे हैं।
ठीक है। तो स्टेशनरी थोड़ी सी लेकर आओ यार, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अलग अलग बुक्स लेकर आ जाओ यार, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। सो ऐसे कुछ यार नोट्स वोट्स बनाओ यार, अच्छा लगेगा, ठीक है। और, और अगर बनाते रहोगे तो मुझे सेंड कर देना यार, ठीक है। कोई भी सोशल मीडिया हैंडल्स कितने सारे हैं, मैं चेक कर लूँगा, बता दूंगा तुम लोग कुछ बता दूंगा कि भाई इंप्रूवमेंट कर ले, मत कर, ये कर वो कर, कुछ सजेशंस दे दूंगा यार आप लोगों को, ठीक है। अब मैं, मुझे डिटेल में बोलने की ज़रूरत है नहीं, तुमको पता है कहाँ पर भेजना है क्या भेजना है, ठीक है। यस चलिए। सो, अ, बहुत सारे बच्चों ने मुझे ग्राफ्स के फोटोज़ भेजते थे, बहुत सारे लोग मुझे ग्राफ्स के पिक्स भेजते थे, टैग करते थे, और ग्राफ्स के फोटोज़ भेजने के बाद हमें पता चलता था कि भाई ये क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। उसका कॉन्फिडेंस होता था कि हाँ भाई सर को मैंने भेजा था, मैंने ये सारी चीज़ें करी है, राइट। यस, यहाँ पर देखना बेटा, मैंने ये चीज़ ऑलरेडी बोल दी है तुम लोगों को, ये वाली चीज़ मैंने ऑलरेडी तुम लोगों को बता दी है। क्या? Use the highlighters, use the highlighters. मैं बताऊं, मेरे, मेरे पास देखो यार, देखो बच्चा पार्टी, ये है ब्लैक पेन, ये है ग्रीन पेन, ये है ब्लू पेन। देखो यार यहाँ पर रेड पेन बेटा दिख नहीं रहा है, ठीक है। ये देखो मेरे पास भी ये अलग अलग पेन्स है। जी हाँ बेटा, मेरे पास भी अलग अलग पेन्स है। मैं बोलता नहीं हूँ, मैं भी वो चीज़ें करता हूँ, मैं भी वो चीज़ें करता हूँ, ठीक है। ये देखो यार, ये मेरी एक डायरी है जिसमें कुछ पर्सनल चीज़ें, कुछ पर्सनल काम अगर कुछ लिखना है तो वो करता हूँ, ठीक है। ये एक और एक डायरी है बेटा मेरे पास, ठीक है। ये एक और एक डायरी है जो मंथ वाइज भी प्लानिंग होती है। यहाँ पर मंथ वाइज प्लानिंग होती है, जनवरी में क्या करना है, फरवरी में क्या करना है, प्लानिंग नहीं बताऊंगा, होती है, ठीक है। सो यहाँ पर ये भी है। एक मेरे पास कैलेंडर है, एक मेरे पास कैलेंडर है, और कैलेंडर में भी मेरा मंथ का स्केड्यूल वहाँ पर फिक्स रहता है, और वो calendar is as my planner, so I use that as well. So जो चीज़ें मैंने करी है, जो चीज़ें मेरे लिए हेल्पफुल हो रही है, वो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, वो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसा ऐसा हमने किया है, इससे बहुत ज़्यादा टाइम सेव होता है, और आप लोग भी करो। और यार जब चीज़ें हो जाती है ना तो वहाँ पर लिख दो डन, वहाँ पर लिख दो स्क्रैच कर दो, इतना मज़ा आता है जब तुम अच्छे से प्लानिंग वानिंग कर रहे हो। तो यार हाईलाइटर्स यूज़ करो, हाँ हाईलाइटर यूज़ करो, लेकिन, लेकिन बहुत सारे बच्चों की ऐसी आदत है भाई, सब कुछ हाईलाइट कर रहे हैं, ठीक है, सब कुछ हाईलाइट कर रहे हैं, ये भी हाईलाइट कर दिया, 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 ये भी, अरे भाई क्या कर रहे हो, एशियन पेंट्स का कलर लगा रहे हो, अरे उसके पूरे बुक में हाईलाइट ही हाईलाइट है। नहीं यार, हाईलाइटर किस लिए होता है? Important points, key points, MCQ points. तो यार की पॉइंट्स को हाईलाइट करो ना, सेक्शन होगा कोई उसको हाईलाइट करो, की पॉइंट होगा उसको हाईलाइट करो, फिर कुछ रहेगा उसको हाईलाइट। अरे सब कुछ हाईलाइट कर रहा है ये बच्चा, पूरे बुक को कलर कर रहा है ये। मेडिकल स्टूडेंट है क्या? हर चीज नहीं सर, हर चीज मेरे को इंपॉर्टेंट लग रही है। ऐसा नहीं करते हैं हम, वही बच्चे हैं। ओ भाई दिया के सर, हम वही बच्चे हैं सर।
ओके रंग देते सर, मजा आ रहा है सर कलरिंग करने, बहुत टाइम से कलरिंग नहीं किया था सर, इतना मजा आ रहा है, इतना मजा आ रहा है सर, क्या बताएं आपको। ऐसा नहीं करना है, ठीक है, ऐसा नहीं करना है। वहां से घर से पप्पा मम्मी चिल्ला रहे हैं, अरे हमारे डागा टेन सर ने क्या बता दिया सर, ऐसा कुछ भी मत बोलो, ये हर हफ्ते हाईलाइटर मंगा रहा है सर नया, पैसा खर्चा हो रहा है सर हमारा। वहां पर पेरेंट्स भी परेशान कि हमारा बच्चा कुछ ज्यादा ही कलरिंग कर रहा है सर, हमें पता नहीं चल रहा है ये फाउंडेशन की क्लास में है या किसने कोई ड्राइंग क्लास लगाई है। बेटा ऐसा नहीं करते हैं, ऐसा नहीं करते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है बेटा, आप लोगों को अंडरस्टैंड करना है कि यार सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, मुझे की पॉइंटर्स को यहाँ पर मार्क करना है। तो आप लोगों को यहाँ पर की पॉइंटर्स बेटा हाईलाइट करनी है, लेकर आ जाना, ठीक है। बहुत मजा आता है सर, हर चीज़ इंपॉर्टेंट है सर। सर ये पीपीटी डाउनलोड करें, कैसे करें? ये वाली पीपीटी डाउनलोड नहीं हो सकती बेटा, ये वाली पीपीटी डाउनलोड नहीं हो सकती, ठीक है। स्पेशल क्लास पर डाउनलोड होती है, यूट्यूब की नहीं हो सकती है, ठीक है। यस, यहाँ पर तुम लोग लिखो रहे कुछ तो भी, सिर्फ बाबा के प्रवचन के जैसा सुनो मत। I hope that guys you are writing something. ये हाईलाइटर यूज करना ये लिख रहे हो, ये डिटेल नोट्स बनाना ये लिख रहे हो, ये स्क्रीनशॉट मारो प्लीज यार, मतलब ये सिर्फ एक बाबा के प्रवचन के जैसा सुनो मत यार, कुछ तो लिखो वहां पर कि क्या क्या करना है क्या नहीं करना, ठीक है। Use the tree diagrams. तो आप लोग को समरी नोट्स बनाने के लिए ट्री डायग्राम्स यूज करते हैं। So what do you mean by tree diagram sir, what do you mean by tree diagram बताइए। ट्री डायग्राम मतलब ऐसे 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 सर, कैसे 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 मैं आपको बताता हूँ। चलो एक एग्जाम्पल देते हैं हम, हर चीज का डेमो देना पड़ता है मेरे को, क्या बताएं हम, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल लेटेस्ट से यहां पर थे रॉबिन्स, रॉबिन्स ने क्या बोला था? रॉबिन्स ने रिलेशनशिप के बारे में बोला था, रॉबिन्स ने रिलेशनशिप के बारे में बोला था। और relationship between what? Relationship between scarce and it ends. तो यार यहाँ पर देखिए, अब मैंने ए यही चीज़ को, इस पूरे सेंटेंस को मैंने यहाँ पर चार्ट फॉर्म में या फिर डायग्राम फॉर्म में या फिर ट्री फॉर्म में मैंने इसको यहाँ पर लिख दिया। तो यार ये ज़्यादा अच्छे से याद रहता है या पूरा डेफिनेशन अच्छे से याद रहता है? ऑब्वियसली ये ज़्यादा अच्छे से याद रहता है। तो मुझे ऐसे कुछ नोट्स बनाने हैं जिससे मुझे फ़ायदा हो सकता है। अभी अगला जो चैप्टर हम लोग देखेंगे वहाँ पर तुम्हें आएगा सेंट्रल प्रॉब्लम्स ऑफ इकोनॉमिक्स। अब सेंट्रल प्रॉब्लम्स ऑफ इकोनॉमिक्स की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पर होगा, देखो यार सपोज मैं बात करूं सेंट्रल प्रॉब्लम की, तो सेंट्रल प्रॉब्लम में आएगा क्या? सेंट्रल प्रॉब्लम में आएगा what to produce, how to produce and for whom to produce. अब यहां पर what to produce में आएगा कि हम लोग कैपिटल गुड्स बनाएं कि हम लोग कंज्यूमर गुड्स बनाएं।
फिर हाउ टू प्रोड्यूस में आएगा कि हम लोग एल I T technique को यूज करें, हम लोग सी I T technique को यूज करें। तो यार इतने बड़े सवाल को हम लोग यहाँ पर एक छोटे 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 टुकड़ों में डायग्राम के थ्रू हम लोग यहाँ पर तोड़ने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये चीज़ें मेरे को ज़्यादा बेटर तरीके से याद रहेगी याद करने के लिए। ये बस मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ, हम लोग इसमें जहाँ जहाँ पर रिक्वायर्ड होगा वहाँ वहाँ पर ड्रॉ करेंगे और हम लोग इस तरीके से इसको मेमोराइज करने की कोशिश करेंगे, because my concept over here is तुम्हारा सपोज सिलेबस 200 पेज का रहेगा, हम उस 200 पेजेस के सिलेबस को 50 पेज में लेकर आए। एग्जाम्पल दिया, तुम्हारा सिलेबस 400 पेजेस का रहेगा तो 400 पेजेस का सिलेबस हम लोग को 70 से 80 पेजेस में लेकर आना है। This should be my, this should be my strategy, because यार मैं ये 200-300 पेज कब तक पढ़ूँगा यार, कितने बार पढ़ सकता हूँ? 400 पेजेस में 2 बार पढ़ सकता हूँ, लेकिन ये 70 पेजेस में 4 5 6 बार पढ़ सकता हूँ। जी हाँ, so I want to make sure that कि मैं ये सारी जो बड़ी बड़ी चीजें हैं इसको मैं इंपॉर्टेंट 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 कर कर समराइज करूँ और मैं इन चीजों पर ज्यादा फोकस करूँ, और अगर इन चीजों पर सवाल आते हैं तो I am going to crack it. समझ रहा है क्या? समझ रहा है क्या सर? एक पोज हो जाए सर, एक पोज हो जाए सर, फोटो देना, पोज करें, कर देते हैं भाई, मेरे को तो बड़ा अच्छा लगता है पोज करना, ठीक है, मेरे को तो बड़ा अच्छा लगता है पोज करना। सो गाइज यस, ओके, हो गया, हो गया तो बोल दो यार। चलिए ग्रेट, अमेजिंग अमेजिंग। चलिए सो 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 आगे बढ़ते हैं, लेट्स क्रैक इट, आगे बढ़ते बेटा। You learn more, you learn more about the topic. जब आप लोग नोट्स बनाते हो, जब आप लोग नोट्स बनाते हो तो आप लोग बहुत ज़्यादा रिटेंशन कर रहे हो। मैं कोई पर्टिकुलर चीज़ बना रहा हूँ, ठीक है, तो जब मैं कोई पर्टिकुलर चीज़ बना रहा हूँ, मुझे यहाँ पर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आता है, मुझे यहाँ पर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आता है, मैं यहाँ पर पूरी तरीके से फोकस्ड हूँ, मैं यहाँ पर पूरी तरीके से फोकस्ड हूँ। मैं नोट्स कब बना सकता हूँ या फिर मैं उस बड़े कॉन्सेप्ट को छोटा कैसे कर सकता हूँ? When I am clear about that topic. अगर मुझे वो टॉपिक समझा ही नहीं है तो फिर मैं उसके नोट्स कैसे बना सकता हूँ? It is impossible, it is impossible. So notes जब तुम लोग बनाओगे तब नोट्स बनाते बनाते तुम्हारी कंसेप्चुअल क्लैरिटी ज्यादा होगी, तुम लोग किसी को ज्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो। But when, when you have notes in front of you.
तुम लोगों का लर्निंग टाइम रिड्यूस हो जाएगा, तुम लोगों का रिवीजन टाइम रिड्यूस हो जाएगा, तुम लोग यहाँ पर बहुत ज्यादा फोकस्ड रहोगे। तो यार डेफिनेटली अगर तुम लोग नोट्स बना रहे हो तो you learn more about that particular topic. Absolutely yes, absolutely yes. अब तुम्हें पता है मैं डिमांड जैसे चैप्टर को, इतना बड़ा चैप्टर है डिमांड, इतना बड़ा चैप्टर है, लेकिन मैं क्या करने वाला हूँ देखना, अभी रिवीजन होने वाला है डिमांड चैप्टर का मंडे के दिन। तो मंडे के दिन बहुत ह्यूज चैप्टर है, मैं उसको ऐसा ट्री बनाऊंगा, ऐसा माइंड मैप बनाऊंगा कि मेरा वो पूरा इतना बड़ा 50-60 पेजेस से ज़्यादा वाला बड़ा चैप्टर मैं उसको क्या करूँगा, मैं उसको 4 से 5 पेजेस में ख़त्म कर दूंगा। ऐसे ट्री डायग्राम्स बनाऊंगा। एक होता है तुम्हारा मेन चार्ट जो पूरा सब्जेक्ट का माइंड मैपिंग करता है, और फिर होता है एक concept chart. So chapter chart and concept charts, chapter chart and concept chart. So what do I do, एक बनाता हूं मैं चैप्टर चार्ट, तो ये होता है हमारा मेन, और एक होता है कॉन्सेप्ट चार्ट। तो कॉन्सेप्ट चार्ट छोटे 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 डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट से रिलेटेड हम लोग क्या करेंगे, कॉन्सेप्ट चार्ट बनाएंगे। तो अगर हम लोग ये कर पाते हैं, so guys we are going to do everything in a very amazing way. So आप लोगों को भी ये फॉलो करना है बेटा, बिल्कुल फॉलो करना है। अब जब हमारा चैप्टर नंबर 1, यूनिट 1 और यूनिट 2 खत्म हो जाएगा, हम लोग इसके चार्ट बनाएंगे और चार्ट बनाने के बाद बेटा तोड़ फोड़ कर देंगे, तोड़ फोड़ कर देंगे। सच्ची बता रहा हूं मैं, सच्ची बता रहा हूं मैं। और अगर सर मैंने देखे, देखे आपके रिवीजन सर लेक्चर मस्त होते हैं, thank you so much Tamanna ji, thank you so much. तो यार याद रखना यार बेटा, मतलब मुझसे आज एक वादा करो यार, I want a word from you, I want a word from you, everyone in the comment section, I want a word from you. Sir मैं नोट्स नहीं बनाता था लेकिन मैं आज से नोट्स बनाऊंगा। सर मैं यहाँ पर रनिंग नोट्स बनाऊंगा। सर मैं ट्राई करूंगा कि मैं समरी नोट्स भी बनाऊं, मैं ट्राई करूंगा कि मैं ट्री डायग्राम्स भी बनाऊं। कम ऑन एवरीवन यार, in the comment section please tell me, क्या तुम लोग नोट्स बनाओगे? क्या तुम लोग नोट्स बनाओगे? इसका फायदा एक महीने बाद मैं फिर से तुम लोग को यह सवाल पूछूंगा कि क्या तुमको नोट्स बनाने का फायदा हुआ। यस यस, आज से, आज से बनाऊंगा, वादा है। यस सर बनाएंगे, प्रॉमिस सर, जरूर बनाएंगे। Yes sir, yes sir, will definitely do sir, promise sir. तो देखो यार, तुम लोग मुझे, तुम लोग मुझे प्रॉमिस कर रहे हो, तुम लोग मुझे प्रॉमिस कर रहे हो, और, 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 और तुम लोग को ये प्रॉमिस पे खरा उतरना पड़ेगा, तुम लोग को ये प्रॉमिस पे खरा उतरना पड़ेगा। आज तुम लोग ये कमिटमेंट कर रहे हो, और जब भी कमिटमेंट कोई करता है तो उस कमिटमेंट को पूरी करने की कोशिश करता है। कितने सारे बच्चे यहाँ पर कमिटमेंट कर चुके हैं किसी और को, तो तुम्हें पता है ना जब कमिटमेंट करते हैं तो बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है भाई, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा, ये नहीं करेंगे तो फिर गुस्सा हो जाएंगे। तो दोस्त दोस्ती बहुत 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 डिफिकल्ट होती है बेटा, सारी बातें, ठीक है। सो तुम लोग आज मुझसे कमिटमेंट कर रहे हो, जब कमिटमेंट करोगे ना तो तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी कि तुम नोट्स बनाओगे, अदरवाइज मैं गुस्सा हो जाऊंगा।
अदरवाइज फिर मेरी और तुम लोगों की बनेगी नहीं, ठीक है। Then things won't work out, then things won't work out, ठीक है। Then I will say that, I will say that क्या, I need to talk, it's not working any more guys, it's not working any more, ठीक है। तो यार ये, ये, ये नहीं करना है, ठीक है। मुस्कान शुक्ला कह रहे सर प्लस पे भी नोट्स बनाएंगे। अब देखो एक कैसा सवाल है, मुस्कान जी ने कैसा सवाल पूछा, अब प्लस पर भी नोट्स बनाने हैं क्या? क्यों भाई, प्लस लेने के बाद तुम्हारे दिमाग में सब कुछ ऑटोमेटिकली जाएगा? कैसा सवाल है यार मुस्कान ये। जब यार लोग लिखेंगे तो ही दिमाग में जाएगा। प्लस मतलब सिर्फ पैसे भरने से अगर सब कुछ दिमाग में चले जाता था, पैसे भरने से ऑटोमेटिकली नोट्स बन जाते थे, पैसे भरने से सब कुछ तुम्हारे दिमाग में जाएगा और तुम फोड़ दोगे, तो यार बेटा सब कुछ हो जाता था ना यार पैसों से ही। नोट्स बनाना, चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे वो प्लस हो, चाहे वो स्पेशल क्लास हो, चाहे वो सीए हो, चाहे वो सीएस हो, चाहे वो सीएमए हो, चाहे वो डॉक्टर हो, मेडिकल, अरे कुछ भी हो यार, नोट्स तो नोट्स होते हैं यार, नोट्स इंपॉर्टेंट होते हैं यार। ये, ये कैसा सवाल है यार, क्या कर रहे हो यार गाइस, कैसे सवाल पूछ रहे हो यार? प्लस से कमान यार, करना है यार नोट्स, उससे कंसंट्रेशन बढ़ रहा है, मैं बोल रहा हूं तो प्लस पे तुम लोगों के कंसंट्रेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं बोल रहा हूं उससे तुमको क्लैरिटी मिलेगी, तो क्या यहां पर तुम लोगों ने प्लस ले लिया तो तुम्हारी क्लैरिटी ऑटोमेटिकली हो जाएगी? मैं बोल रहा हूं कि तुम्हारा फोकस बढ़ेगा। ऐसे नहीं होता यार, कम ऑन गाइस। देखो यार, अगर तुम लोग नोट्स बनाते हो तो यू बिकम मोर अटेंटिव। क्यों? वो गुज्जू दोस्त का एग्जाम्पल जो मैंने बोला था ना आपको, सब प्लस पर syllabus note PDF download option show नहीं हो रहा है। होता है बेटा, होता है वहां पर, ठीक है। और हम लोग हमारी नोट्स भी देते हैं प्लस में, तो वो तो तुम्हें मिलेगी, लेकिन उसके अलावा जब तुम खुद बनाते हो उसका मजा कुछ अलग ही होता है, नेक्स्ट लेवल होता है, ठीक है। सीरियसली बता रहे हैं सर। यूट्यूब का कॉपी एंड प्लस का कॉपी एक ही रखे। रत्नेश कुमार, जब तुम प्लस ले लोगे तब तुम्हें यूट्यूब का कोई अलग से ऐसे करना की जरूरत नहीं पड़ेगी, जो अभी चैप्टर्स बोले उसी को तुमको करना है, ठीक है। यस, तो ऐसा ज्यादा टेंशन मत लो। So you become more attentive. जी हाँ, देखो यार, वो जो मेरा गुज्जू दोस्त था, ठीक है, जो मेरा वो गुज्जू दोस्त था, वो गुज्जू दोस्त क्या करता था, जब टीचर कुछ एग्जाम्पल भी दे रहा है वो एग्जाम्पल को सुनते सुनते लिखता था। तो एक साइड से वो सुन रहा था, एक साइड से वो लिख रहा था, सुन रहा था, लिख रहा था, सुन रहा था, लिख रहा था। तो वो जब सुन रहा है, क्योंकि उसको नोट्स बनाने हैं, उसका दिमाग होगा कि मेरे दोस्ती ने क्या मैसेज किया है, नहीं। उसका दिमाग होगा कि मेरे को घर पर जाकर क्या खाने का है, नहीं। उसको होगा कि मेरे को क्लास के बाद खेलने जाना है, नहीं। जब उसको नोट्स बनाने हैं तो वो ज़्यादा अटेंटिव है, क्योंकि उसको वहाँ पर लिखने का है। मतलब वो दो चीज़ें एक साथ कर रहा है, वो सुन भी रहा है, वो लिख भी रहा है। सुन रहा है ना तू, राइट, नोट्स बना रहा हूं मैं। तो बच्चा पार्टी वो सुन रहा है, वो लिख रहा है, वो सुन रहा है, लिख रहा है, सुन रहा है, लिख रहा है, तो उसका अटेंशन स्पैन काफ़ी ज़्यादा होता है। उस समय पर उसका अटेंशन स्पैन काफ़ी ज़्यादा होता है। जी हाँ sir, I love your teaching and simplicity, your lesson helps very much and it's very easy to understand economics for me. Thank you so much Vishal भाई, विशाल भाई, ठीक है। Yes sir, totally understood everything and following what you have said. Very good Chanchal, Chanchal बेटा, वेरी वेरी गुड। यस, चलिए। सो गाइज, आपको क्या करना है, आपको गुज्जू दोस्त की कहानी याद रखनी है। वो क्या करता था, बहुत ही होशियार था। यहां से टीचर कुछ बोल रहा है, ऐसे यहां से वॉइस आ रही है, वो रिसीव कर रहा है, और यहां पर वो क्या कर रहा है, यहां पर वो अटेंशन के साथ राइटिंग कर रहा है। तो इसके लिए उसको बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ेगा। सो यहाँ पर बच्चा पार्टी एक चीज़ समझो, जब भी तुम नोट्स बनाते हो, you get, you are more attentive over there, you are more attentive over there, ठीक है। सर आपकी आवाज़ की वजह से मैं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में 87 एंड 92 मार्क्स, आपकी वजह से, सॉरी आपकी वजह से मैं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में 87 एंड 92 मार्क्स लेकर आया। Shivam Soni, that's amazing we are, that's really amazing भाई, congratulations. Yes sir, following you always दिया, दैट्स रियली अमेजिंग। सर आप चैप्टर के एंड में समरी लिखवाओगे? अजय बेटा मैं तुम्हें लिखवा कर दूंगा, but first I want you guys to do it. मैं डेफिनेटली लिखवा कर दूंगा। अगर तुम लोग को इसका डेमो देखना है, अगर तुम लोग का इसको डेमो देखना है तो आज शाम 5 बजे और मंडे को शाम 5 बजे, मंडे को शाम 5 बजे और आज शाम 5 बजे मेरी क्लास में आ जाना, आपको एक उसका डेमो दिख जाएगा, आपको उसका डेमो दिख जाएगा कि मैं किस तरीके से नोट्स बनाता हूँ और किस तरीके से वो ईजी हो जाएगा, ठीक है। So do attend that session, you will come to know. Definitely बनवा कर देता हूँ, but it is appreciated if you make it, it is appreciated if you make it, ठीक है। सर मेरे पास ट्वेल्थ के इको नहीं थी, पर आपकी टीचिंग से सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है। वेरी गुड यार। सर मैं भी स्कूल और कॉलेज में ऐसे ही कर, करती थी, रनिंग नोट्स ज़रूर बनाती थी। Very good, very good Lakshmi. So guys, are you getting each and everything that I said? ठीक है, are you getting each and everything I said? चलिए बेटा फटाफट से हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग यहाँ पर सम अप करते हैं अभी चीज़ों को। यहाँ पर आपको प्रायोरिटी भी पता चलती है जब आप लोग नोट्स बनाते हो कि भाई ये जो है ये 5 स्टार है, क्योंकि तुम नोट्स बनाते बनाते तुमको लिखना है। मैं तुम लोगों को क्लास में बताता हूँ ये 5 स्टार है, फिर बोलूँगा कि ये 3 स्टार है, ये थ्री स्टार है। फिर मैं बोलूँगा कि ये बेटा टू स्टार है, ठीक है, और ये एकदम बेसिक है, मतलब इसको सिर्फ एक ही बार पढ़ना है। तो यार तुम लोगों को मैथमेटिक्स में भी इसका यूज होगा कि ये वाले सम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको एग्जाम से पहले करना है, ये वाला सम ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको एग्जाम से पहले करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोगों को यहाँ पर क्या पता चलता है, आप लोगों को यहाँ पर प्रियोरिटीज़ पता चलती है। Definitely you come to know the priority. Otherwise क्या होता है, अदरवाइज हम लोग चैप्टर लेकर बैठते हैं, हम लोग सब कुछ कर रहे हैं, important, not important, basic, hard, everything. और कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हम लोग सिर्फ बेसिक बेसिक पढ़ते रहते हैं और हम लोग हार्ड पढ़ने की भूल ही जाते हैं। So guys this is really very important because you come to know the priorities, what is the priority और क्या-क्या करना है और क्या-क्या नहीं करना है। So it is very very important कि तुम लोग नोट्स बनाओ। जी हाँ, it is very very important कि तुम नोट्स बनाओ। फटाफट से मैं समअप करने की कोशिश करता हूँ कि हम लोगों ने क्या-क्या देखा यहाँ पर। सबसे पहले सारे सब्जेक्ट्स के तुम लोगों को अलग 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 बुक्स बनाने हैं। जी हाँ, तुम लोग को अलग अलग बुक्स बनाने हैं। यहाँ पर क्यों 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 नोट्स बनाने हैं, क्योंकि एग्जाम के समय पर कम समय में हमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, हम लोग को यहाँ पर प्रैक्टिस करनी है। और एग्जाम से पहले सब कुछ कम समय में हमारा रिटेंशन होगा, इसलिए हम लोग को नोट्स बनानी है। जी हाँ, आ, हम लोग का अटेंशन ज़्यादा होता है। जी हाँ, बच्चा पार्टी अगर सेशन मज़ा आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए और मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर कीजिए। जो भी यहाँ पर स्ट्रगल कर रहा है थियरी सब्जेक्ट्स को करने के लिए, उनको भी, उनके साथ भी आप लोग ये शेयर कर सकते हो। हम, हम लोग को रनिंग नोट्स बनाने हैं, बिल्कुल हम लोग को रनिंग नोट्स बनाते हैं। गुज्जू दोस्त की कहानी ज़रूर याद रखना। डिटेल नोट्स, जी हाँ बेटा, मल्टी कलर ट्री डायग्राम आपको यूज़ करना है। मैंने जो बोला था, जो मैं फॉलो करता था, एक करता था blue tick, black tick and red tick, blue tick, black tick, red tick, ऐसे मैं करता था। उससे मुझे पता चलता था कि यार मेरा कितना अच्छे से हुआ है, मुझे तीन बार हो गया है, मेरा कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्टअप हो जाता था। So this help me a lot in gaining the confidence. जी हाँ, आप लोग को सब कुछ हाईलाइट नहीं करना है, बट आप लोग को हाईलाइटर्स यूज़ करने हैं। ऐसा नहीं कि पूरी बुक कलर कर दो, बट हाँ ज़रूर हाईलाइटर को यूज़ करो भाई, ठीक है। फिर यहाँ पर ट्री डायग्राम मैंने बताया, समरी नोट्स आपको बनाने हैं। जी हाँ, फिर मैंने आपको बताया कि आपका यहाँ पर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी ज़्यादा होता है, आपको यहाँ पर क्या होता है, टॉपिक के बारे में ज़्यादा डिटेल्स पता चलती है, आप यहाँ पर ज़्यादा अटेंटिव हो जाते हो और आप लोग को यहाँ पर प्रायोरिटी पता चलती है कि क्या प्रायोरिटाइज करना है, क्या प्रायोरिटाइज नहीं करना है, ठीक है। So your teaching style is super sir ji, thank you so much Neha ji, thank you so much everyone, ठीक है। सो गाइज मजा आ गई, समझ में आ भी गई क्या हम लोग यहां पर नोट्स बनाएंगे, क्या हम लोग यहां पर क्रैक करेंगे, हम लोग यहां पर फोड़ देंगे? तो बोलिए बच्चा पार्टी, यस सर करेंगे और हम लोग इस एग्जाम में पूरा की पूरा फोड़ कराएंगे। <coughs> यस, हम लोग एग्जाम में पूरा की पूरा फोड़ कर आएंगे, ठीक है। यस, चलिए बच्चा party, so that's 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 really amazing guys. और हम लोग यहां पर एक लास्ट इस पोज के साथ हम लोग वाइंड अप करेंगे। हमारी प्रायोरिटीज हमको पता चल गई, हमें क्या करना है हमको पता चल गया। And yes, we will end up this class with this session. Tomorrow we are meeting guys again. And yes, हम लोग आगे बढ़ेंगे, जल्दी से फटाफट से शुरुआत करते हैं बच्चा पार्टी।
कल से फिर से नॉर्मल सेशन शुरू रहेंगे, कल 10 बजे हम लोग मिलेंगे। और अगर किसी को भी Subscription लेना है तो आप लोग ले सकते हो और आप लोग जा सकते हो unacademy के वेबसाइट पर, आप लोग जा सकते हो, आपका गोल सिलेक्ट कर सकते हो and yes you can check it out the subscription details in front of you. 24 months, 12 months and 6 months subscriptions. यहाँ पर 24 months, 12 months and 6 months subscription for Iconic. My personal recommendation, go for the combo subscription because intermediate के 8 सब्जेक्ट, फाउंडेशन के 4 सब्जेक्ट, 12 सब्जेक्ट 32,850 में हो रहे हैं। आइकॉनिक का कॉम्बो भी ले सकते हो, बिल्कुल ले सकते हो। आइकॉनिक का देखो ये 12 मंथ्स का combo is 41,400। You can go for the 24 months combo Iconic. जी हाँ, ये भी जा सकते हो, बहुत ही रीजनेबल प्राइसेस है, एब्सोल्युटली 55,799। यही कोर्सेज आप लोगों को मिलते हैं 1 लाख से 1.5 लाख के बीच में uh, in different cities. And yes guys, you can think about it and you can just get started. ठीक है, लाइट Subscription सिर्फ और सिर्फ टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस क्वेश्चन। ठीक है, सो बाय बाय एवरीवन। बोलिए डागा बाबा के डागा 10। चलिए, so yes guys, don't forget to use my code, that is DAGA10, and you can just get started with your plus classes. ठीक है, thank you so much, bye bye and see you soon tomorrow at 10 AM sharp.